Good evening everyone. So welcome on my channel. So आज का हमारा Topic है Business. Topic स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम विज़िट कर रहे हैं then subscribe करें और जो साथ में रेड कलर का बेल बटन है उसे प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली जो नेक्स्ट वीडियोज़ है उनकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। और कृपया वीडियो को पूरा देखें, बीच में ना छोड़ें, पूरी एंड तक वीडियो को देखें। तो Topic है आज का Business. सो फर्स्टली Business क्या होता है, इसमें हम कंटेंट जो है वो कवर करेंगे। फर्स्ट कंटेंट है concept of Business. Business का concept क्या है, सो characteristics क्या है Business की, Business को एज एन economic एक्टिविटी क्यों लिया जाता है, इसके ऑब्जेक्टिव्स कौन-कौन से हैं एंड Business का, Business में जो प्रॉफिट है उसका क्या रोल है। सो, सबसे पहले करेंगे concept of Business. Concept of Business में क्या है, सो, हम जो है इसमें रीड करेंगे कि Business मीन्स उसमें क्या-क्या चीज़ें आती हैं। So firstly Business is a wide term. जो Business है वो एक वाइड टर्म है। वाइड टर्म मीन्स जो नैरो नहीं है, वाइड है, मतलब बहुत वास्ट है। So it include all the occupations, इसमें सभी ऑक्यूपेशंस आ जाती हैं। एनी ऑक्यूपेशन, चाहे वो स्कूलिंग हो, लॉयर हो, एनी प्रोफेशन, सभी आ जाती हैं ऑक्यूपेशंस। कोई भी ऑर्गेनाइजेशन हो, सभी और जो ऑक्यूपेशंस है वो इसमें आ जाती हैं। In which peoples are busy in earning income, जिसमें जो है लोग जो है वो बिजी हैं इनकम को अर्न करने में, मीन्स जो अपनी मंथली जो वो इनकम अर्न कर रहे हैं, कमा रहे हैं, उसको लेने के लिए। सो आइदर बाय प्रोडक्शन, चाहे वो प्रोडक्शन हो, किसी चीज़ को प्रोडक्ट करके हो, प्रोड्यूस करके हो और परचेज करके हो, या फिर किसी चीज़ का सेल करके हो गुड्स एंड सर्विसेज की। Business जो है हम कर रहे हैं किस लिए कर रहे हैं, ताकि हम इनकम को अर्न कर सकें। लेकिन जो इनकम अर्न करनी है वो एनी वे, कोई भी वे से हो, चाहे हम किसी चीज़ का प्रोडक्शन कर रहे हैं, उसको परचेज कर रहे हैं, सेल कर रहे हैं, चाहे वो गुड्स है, सर्विसेज है, उनका एक्सचेंज करना, तो इन चीज़ों से जो हमें इनकम अर्न होती है उसके साथ ही हम जो बिजी रहते हैं और वही हमारा Business है। और जिसके साथ जो है दूसरे पीपल्स की जो है नीड्स को सेटिस्फाई करते हैं, मीन जो कस्टमर है उनकी नीड्स को हम सेटिस्फाई करते हैं with the main objective of earning profit, जिसके साथ जो सेलर है उसका मेन ऑब्जेक्टिव जो प्रॉफिट अर्न करना है वो भी हो रहा है, साथ में जो कस्टमर है उसकी जो नीड्स है वो पूरी हो रही है।
सो Business में दो चीज़ें हैं, एक तो जो सेलर है जो चीज़ को सेल कर रहा है, गुड्स को सेल कर रहा है, उसको जो प्रॉफिट अर्न हो रहा है वो प्रॉफिट कमा रहा है, और जो चीज़ को परचेज कर रहा है जैसे कस्टमर है तो उसकी जो नीड है वो फुलफिल हो रही है, वो सेटिस्फाई हो रहा है उसके साथ। सो इन मॉडर्न टाइम, आज के समय में Business इज़ नो लॉन्गर, जो Business है बहुत लंबा डीलिंग नहीं है, only with goods and services, सिर्फ गुड्स एंड सर्विसेज के साथ ही लंबी डीलिंग नहीं है। It can not be defined in terms of profit, इसे हम अकेला प्रॉफिट की टर्म में भी डिस्क्राइब नहीं कर सकते हैं। सो, आगे है इसकी डेफिनेशन। डेफिनेशन पहले है लियोन्स एच हैनी के तौर से, उन्होंने क्या लिखा है, Business होता क्या है, Business है कि ह्यूमन एक्टिविटी, ह्यूमन मीन जो ह्यूमन के द्वारा की जाती है और इसे डायरेक्ट किया जाता है टुवर्ड्स प्रोड्यूसिंग, ताकि जो गुड्स हैं उसे प्रोड्यूस बनाया जा सके, एक्वायरिंग वेल्थ, ताकि जो धन है, वेल्थ मीन्स धन, जो धन है उसे एक्वायर किया जा सके through buying and selling goods, ताकि किसके ज़रिए, गुड्स को बाय, जो सेल करके और गुड्स को बाय करके। जो पीटरसन एंड फॉलमन है वो क्या बोलते हैं, जो Business है वो एक एक्टिविटी है in which different persons exchange, जिसमें डिफरेंट डिफरेंट पर्सन जो है वो एक्सचेंज कर रहे हैं समथिंग, कुछ ना कुछ वैल्यूएबल चीज़ों को एक्सचेंज कर रहे हैं। जैसे कि अगर वो मनी के साथ एक्सचेंज कर रहे हैं, जैसे वो गुड्स लेने जा रहे हैं तो उसके ज़रिए जो है वो गुड्स को परचेज कर रहे हैं, लेकिन उसकी एक्सचेंज किसके साथ कर रहे हैं, वो अपनी ओर से मनी उसको पे कर रहा है। सो जो डिफरेंट पर्सनस है वो एक्सचेंज कर रहा है समथिंग, कुछ ना कुछ एक्सचेंज कर रहा है वैल्यू में, वेदर गुड्स हो सर्विसेज हो, उसमें उनका म्यूचुअल गेन एंड प्रॉफिट ज़रूर है। नेक्स्ट है देयर आर सम करैक्टर्स। इसके करैक्टर्स क्या क्या हैं। फर्स्ट करैक्टर है it is an economic activity. Economic activity है, economic एक्टिविटीज़ में क्यों बोला गया है, क्योंकि जो Business है उसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, उसका एम क्या है कि मनी अर्न करना, प्रॉफिट अर्न करना, जिसके साथ कुछ ना कुछ इनकम उनको सोर्स बन रहा है सेलर को, तो इसलिए ये एक economic एक्टिविटी है। अगर हम Business कर रहे हैं तो ऑब्वियसली कोई भी पर्सन जो है वो Business करना चाहता है, तो Business से वो क्यों Business स्टार्ट करेगा, ताकि उसको उससे कुछ ना कुछ अर्निंग्स हो, उससे उसे कुछ इनकम हो, जिसके साथ जो है वो अपनी डेली लाइफ की जो उसकी यूजेस है वो कंप्लीट कर पाए, अपनी नीड को कंप्लीट कर पाए, अपनी वांट्स को, डिज़ायर्स को जो है वो फुलफिल कर पाए। सो, तो मेन इसका करैक्टर क्या है, नेचर क्या है Business का, ये एक economic एक्टिविटी है जिसमें जो मनी है वो अर्न की जा रही है, और लिविंगहुड, लिविंगहुड मीन जो उसके रहने के लिए, जो उसकी नीड्स के लिए ज़रूरतें हैं वो उससे फुल कर रहा है, चाहे वो फिजिकली हो चाहे वो साइकोलॉजिकल हो, कोई भी नीड हो उसे वो पूरी कर रहा है और उसके साथ ही उसकी सेटिस्फेक्शन उसको मिल रही है।
तो सेकंड है प्रोडक्शन और procurement of goods and services. इसमें क्या है कि जो एवरी Business है, कोई भी Business जो इंटरप्राइज है वो प्रोड्यूस कर रही है, गुड्स को बना रही है फ्रॉम द प्रोड्यूसर्स, प्रोड्यूसर से चाहे वो प्रोक्योर ले रही है, कुछ ना कुछ करके जो है वो आगे सेल कर रही है। तो गुड्स में कंसिस्ट, इसमें जो गुड्स हैं वो कंसिस्ट कर रही है कस्टमर और इंडस्ट्रियल, मतलब कस्टमर तक पहुंचाई जा रही है। एनी किसी भी तरह की जो गुड्स है वो कस्टमर तक पहुंचाई जा रही है, जिसमें जो है अलग-अलग वे से, जैसे ट्रांसपोर्टेशन से, फैक्ट्री से वो लेके जा रहे हैं, इंडस्ट्रियल एरिया से वो मार्केट एरिया में लेके जा रहे हैं जहाँ पे उन्होंने सेल करना है, उसमें उसको प्रा-, ट्रांसपोर्ट की भी ज़रूरत पड़ रही है, साथ में बैंकिंग की भी ज़रूरत पड़ रही है, तो उन गुड्स की इंश्योरेंस भी हो रही है। तो ऐसे जो है इसमें प्रोडक्शन तो लगी रही है, साथ में इसके ऊपर जो खर्च हो रहा है ट्रांसपोर्ट का है, उसमें बैंकिंग का है, कोई इंटरेस्ट हो रहा है, कोई टैक्स पे कर रहा है, कोई इंश्योरेंस दे रहा है, वो भी सारे जो प्रोक्योर करके जो है एक प्रोड्यूसर जो है वो जो होल सेलर है उन तक जो है अपना जो प्रोडक्ट्स हैं जो वो पहुंचा रहा है। तो Business में क्या है, प्रोडक्शन एंड प्रोक्योरमेंट जो दोनों हो रहे हैं गुड्स एंड सर्विसेज के। थर्ड क्या है, सेल और exchange of goods and services for satisfaction of human need. इसमें क्या है कि जो पर्सन है, चाहे वो कस्टमर है, वो क्या कर रहा है, या फिर वो जो सेलर है वो अपनी गुड्स को सेल कर रहा है, बायर को सेल कर रहा है, वो एक्सचेंज कर रहा है गुड्स एंड सर्विसेज को, ताकि उसकी जो नीड्स हैं उसे सेटिस्फाई हो सके। तो Business में क्या है, इन्वॉल्व है, सेल भी हो रही है, एक्सचेंज भी हो रही है गुड्स एंड सर्विसेज की। जो गुड्स की सर्विसेज की प्रोडक्शन हो रही है वो सेल्फ कंजम्पशन के लिए नहीं हो रही है, बल्कि जो कस्टमर्स हैं वो बाहर जो है दूसरे पर्सन्स को भी वो सेल कर रहे हैं, जिससे उनकी अर्निंग्स हो रही हैं। जैसे इसमें एग्जांपल अगर हम लेंगे, एक फार्मर है, फार्मर जो कल्टीवेट कर रहा है, क्रॉप्स को कल्टीवेट कर रहा है, वो अकेला खुद तो नहीं खाएगा उससे, क्योंकि उसका मेन मोटिव यही होता है, उसका मेन जो अर्निंग्स है वो एग्रीकल्चर से हो रही है फार्मर की। तो फार्मर क्या करेगा, जितनी उसको ज़रूरत है, वांट है, नीड है, वो उतनी चीज़ को अपने लिए रिजर्व रख लेगा और जो बाकी है, जो बच रही है वो मार्केट में जाके जो उसको सेल कर देगा, ताकि उससे उसकी जो है अर्निंग्स जो है वो हो सके। सो फोर्थ वाला क्या है, dealing in goods and services on a regular basis. इसमें जो है हम रेगुलरली जो है कुछ ना कुछ डीलिंग कर रहे हैं गुड्स एंड सर्विसेज के साथ। ये एक इंपॉर्टेंट फीचर है Business का, जिसमें हम जो है सेल कर रहे हैं, एक्सचेंज कर रहे हैं गुड्स एंड सर्विसेज को रेगुलर बेसिस के ऊपर, क्योंकि बाइंग एंड सेलिंग गुड्स की हो रही है वंस और ट्विस्ट, एक बार भी हो सकती है, दो बार भी हो सकती है, इज़ नॉट अ Business. अगर हमने एक चीज़ को एक बार सेल कर दिया, दो बार सेल कर दिया, वो Business नहीं होएगा, बल्कि Business वो होएगा जगर जब हम जो है किसी भी प्रोडक्ट को रिपीटली जो है वो उसे सेल कर रहे हैं, बाइंग कर रहे हैं, सेलिंग कर रहे हैं। जैसे एक शॉप है, शॉप में अगर एक शॉप है, उस तरह का एक शॉप है, अगर वो एक शॉप जो है हमने सेल कर दिया, दूसरा जो है वो अभी कर रहे हैं, अगर वो Business नहीं होएगा, लेकिन जब हम उसके पूरे बैच को जो है वो बंच को जो है सेल कर देंगे, वो Business होएगा, जिससे हमें कुछ ना कुछ अर्निंग्स होएंगी। अगर हम एक सिंगल ट्रांजैक्शन कर रहे हैं इजंट, उसे Business नहीं कंसीडर करेंगे तो वो क्या होएगा, वो Business नहीं होएगा। अगर किसी एक चीज़ की ट्रांजैक्शन कर रहे हैं वो अपनी नीड के अकॉर्डिंग होएगा, लेकिन जब हम उसकी जो बंच है, बंडल है, उसको सेल कर रहे हैं, उसका एक्सचेंज कर रहे हैं, तो वो क्या चीज़ होएगी, उसे हम बोलेंगे वो Business है। तो जो रेगुलर बेसिस पे होएगा, सिर्फ एक या दो दिन में नहीं होएगा। सो नेक्स्ट वाला पॉइंट है प्रॉफिट अर्निंग। ये भी सिंपल economic एक्टिविटी के साथ रिलेट कर रहा है। सो Business का मेन purpose ही यही होता है, उसका मेन ऑब्जेक्टिव एम यही है कि हमने जो है अर्निंग करनी है प्रॉफिट्स की। So if the profit motive, अगर प्रॉफिट मोटिव के तरफ देखें तो Business जो है वो डेली लाइफ, डेली बेसिस पे, रेगुलर बेसिस पे कुछ ना कुछ ट्रांजैक्शन करता है। So it can not be consider. अगर वो कोई सिंगल ट्रांजैक्शन कर रहा है प्रॉफिट मोटिव की तरफ से, तो वो जो है उसकी Business में नहीं कंसीडर की जाएगी कि वो Business की ट्रांजैक्शन है, वो उसकी पर्सनल हो जाएगी। अगर वो कुछ बल्क में कर रहा है ट्रांजैक्शन, देन वो Business ट्रांजैक्शन मानी जाएगी। आगे है uncertainty, uncertainty of return and risk. Uncertainty means कुछ भी सर्टन नहीं होता कि हमें इतना ही रिस्क होएगा, जहाँ फिर हमने इतनी सेल कर दी है तो इस चीज़ से हमें इतना ही रिटर्न होएगा, हमें वापस में इतना ही प्रॉफिट अर्न होएगा, इज़ इट नॉट. बल्कि अगर हमें कई बार जो है रिटर्न में रिस्क हमें ज़्यादा लेना पड़ता है ताकि प्रॉफिट ज़्यादा अर्न कर सकें, और जितना हम ज़्यादा रिस्क लेने की कोशिश करेंगे उतना ही ज़्यादा हमें प्रॉफिट मिलेगा। अगर हम लेस जो है कम से कम रिस्क लेंगे तो हमें प्रॉफिट भी कम से कम होएगा। और ये अनसर्टन होता है कि रिटर्न में हमें रिस्क कई बार ज़्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है, वो हमारे जो है Business के ऊपर डिपेंड करता है कि हमारा जो Business है वो कैसा है। लेकिन जो रिस्क फैक्टर है ये सबसे इम्पॉर्टेंट इसका करैक्टर है, नेचर है, जिसके साथ जो डील करके ही हम Business में आगे प्रॉफिट को अर्न कर सकते हैं। जैसे कि कुछ इसमें मैंने एक पिक्चर आपके सामने एक शो की है, एक फ्लो चार्ट है जिसमें देखो characteristics बताए हुए हैं, जैसे चेंज, लार्ज साइज, जो Business है उसमें कुछ ना कुछ चेंजेस करनी पड़ती हैं, जो लार्ज साइज़ का भी हो सकता है, स्मॉल का भी हो सकता है। आगे है डिस ग्लोबलाइजेशन। ग्लोबलाइजेशन मीन्स Business आप इंडिया में नहीं, इंडिया से बाहर भी कर रहे हो। सो, जैसे आप इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट का Business करते हो, टेक्नोलॉजी, जो टेक्नोलॉजी है वो नई नई लेके आ रहे हैं Business में, मशीन्स नई नई लेके आ रहे हैं जिसके साथ जो है अलग अलग से डीलिंग हो रही है। इंफॉर्मेशन, नेट का ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, डाटा ज़्यादा कलेक्ट कर रहे हैं और कंप्यूटराइज वर्क ज़्यादा हो रहा है। कंपटीशन अगर हम ग्लोबल लेवल पे कर रहे हैं देन कंपटीशन ज़्यादा होएगा, बाहर की जो कंपनीज़ हैं वो भी हमारे साथ डील करेंगी, तो इससे क्या होएगा, मार्केट में हमारी जो है वो वैल्यू गुडविल तो बढ़ेगी ही, साथ में जो है कंपटीशन भी ज़्यादा से ज़्यादा होएगा। जैसे कि अगर एक चीज़ की जो है मार्केटिंग ज़्यादा हो रही है तो उस चीज़ के लिए लाइक एग्जांपल ले रहे हैं, अगर हम सोप की एग्जांपल लें, एक जो सोप है उसकी बहुत सारी वैरायटीज़ आ रही हैं, जैसे लक्स हो गया, नंबर वन हो गया, ऐसे अलग अलग आ रहे हैं। तो ऐसे है कि अगर सोप की अकेली बात करें तो उसमें भी वैरायटी आ रही है, तो वो वैरायटी क्या है कि एक जो कंपनी है वो दूसरे के साथ कम्पीट कर रही है कि उसका प्रोडक्ट जो है उससे अच्छा हमारा प्रोडक्ट हो, ताकि कस्टमर जो है वो हमारी तरफ ज़्यादा अट्रैक्ट हो। आगे है गवर्नमेंट कंट्रोल, और इन पे जो है गवर्नमेंट का कंट्रोल भी होना बहुत ज़रूरी है, ताकि जो है गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ के अकॉर्डिंग ही इनके ऊपर डील किया जा सके। आगे है business as an economic activity. Business को economic एक्टिविटी के तौर पे कैसे लिया जा रहा है? फर्स्ट तो यही है कि ये प्रॉफिट मोटिव के लिए हम यूज़ करते हैं। मीन्स जो Business की एक्टिविटी हम कर रहे हैं उसका मेन मोटिव यही है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा मनी को अर्न करें और ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट को अर्न करें, और इसके रिजल्ट में जो मनी अर्न हो रही है, क्रिएशन हो रही है, ज़्यादा से ज़्यादा वेल्थ की क्रिएशन हो रही है, सो इसे कंसीडर किया जा रहा है economic एक्टिविटी के तौर से। अगर Business एक्टिविटी का एम ही यही है कि हमने प्रॉफिट को अर्न करना है एंड क्रिएशन वेल्थ का जो धन है उसकी क्रिएशन करनी है, मीन्स उसको ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाना है, तो यही उसका प्रॉफिट मोटिव है। सेकंड है creation of utility. Utility means उस उनका जो यूज़ है Business की जो एक्टिविटीज़ से जो कस्टमर का यूज़ हो रहा है, कस्टमर प्रोडक्ट्स को परचेज़ कर रहा है, तो उनकी यूटिलिटी को क्रिएट करना। तो उसमें क्रिएशन में क्या आएगा, जो Business एक्टिविटीज़ हो रही हैं उनका रिजल्ट क्या है कि जो कंजम्पशन वो हो रही है, यूटिलिटी ज़्यादा हो रही है, वो क्रिएट हो रही है। तो बिजनेसमैन क्या कर रहा है, वो थ्री तरह की, थ्री टाइप्स की जो है यूटिलिटी को कंसिडर कर रहा है। फर्स्ट है फॉर्म। फॉर्म में क्या होएगा, जैसे हम जो है रॉ मटेरियल हमारे पास आया तो हमने उसको कन्वर्ट किया फिनिश गुड्स में, दैट मीन्स उसको प्रॉपरली हमने बनाया, प्रोड्यूस किया। दैट मीन्स जो हम रॉ मटेरियल को कन्वर्ट कर रहे हैं फिनिश्ड गुड्स में और उसमें जो वो चीज़ बना रहे हैं, वो प्रोडक्ट बना रहे हैं जो कि कस्टमर के लिए यूज़फुल हो, तो वो फॉर्म चेंज होएगी, रॉ से एक फिनिश्ड बन गया। सेकंड क्या है, टाइम यूटिलिटी। जो गुड्स हैं नॉट कंज्यूमेबल, ऐसी भी होनी चाहिए जो इमीडिएटली कंज्यूम ना की जा सके, ज़्यादा टाइम तक भी हम उसे रख पाएँ, टाइम गैप भी आ जाए चाहे तो। जो प्रोडक्शन एंड कंजम्पशन जो है गुड्स की वो ऐसी होनी चाहिए। और कुछ जो गुड्स हैं वो पर्टिकुलर सीजन में ही कंज्यूम जैसे आती हैं, लाइक हम क्रॉप्स की बात करें जबकि गर्मियों का समर सीज़न आता है देन क्रॉप कौन सी आती है, वीट की आती है, शुगर केन आती है, सो ऐसे अलग अलग तरह की आ गई, है ना। तो अगर हम जो थोड़े जो ठंड वाला टाइम है वहाँ पे उस टाइम पे पल्सेस लगा दी जाती हैं, राइस लगा दी है, मतलब गर्मियों के दिनों में वो सीज़न टू सीज़न आ जाती है ना कि गर्मी के सीज़न में जो हार्वेस्टिंग है वो वीट की होएगी, जो सर्दियों का मौसम स्टार्ट हो रहा है तो उस टाइम पे जो राइस की होएगी। तो इसी हिसाब से जो टाइम का गैप है वो प्रोडक्शन एंड कंजम्पशन का वो भी होना ज़रूरी है। आगे है, कई चीज़ों को हमने ये देखना पड़ता है कि इसमें कूलिंग जगह पे रखना है, एसी वाली जगह पे रखना है। कई जो प्रोडक्ट्स हैं वो वेयर हाउस में सीधे ऐसे ही रख सकते हैं, ना ही उन्हें कूलिंग की ज़रूरत ज़्यादा पड़ती है, ना ही ज़्यादा गर्मी की पड़ती है। सो थर्ड पॉइंट है प्लेस। ये देखो मैं तीनों पॉइंट डिस्क्राइब कर रही हूँ और third one is place utility. Place utility में क्या है, जो गुड्स हैं कंज्यूम की जा रही हैं वो सेम प्लेस पे तो नहीं होएगी। अभी ऐसा तो नहीं होएगा कि अगर एक इंडस्ट्री में गुड्स को बनाया गया है तो उसी इंडस्ट्री में उसको यूटिलाइज़ कर लिया जाए, उसको जैसे कि कंज्यूम कर लिया जाए। वही है कि अगर हम गुड्स को इंडस्ट्री में बना रहे हैं तो उसको मार्केट एरिया तक तो लेके जाना पड़ेगा, तो डिफरेंट कॉर्नर्स हो जाएँगे। सो इसका डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो वन प्लेस से दूसरी जगह पर भी अनदर प्लेस तक भी हो जाएगा, चाहे वो एक कंट्री से दूसरी कंट्री ही क्यों ना हो। सो बिजनेसमैन जो है वो ट्रांसपोर्ट सर्विसेज भी प्रोवाइड कर रहा है ताकि गुड्स को एक जगह से दूसरी जो प्लेस है वहाँ तक लेके जाया जा सके। तो इसके साथ जो है कंजम्पशन की जो प्लेस है वो भी, यूटिलिटी की प्लेस जो है वो भी चेंज हो रही है। And last one is exchange of goods and services. जो गुड्स एंड सर्विसेज है वो तो एक्सचेंज हो रही हैं बिकॉज एक economic एक्टिविटी है और इसका मेन अर्निंग पॉइंट ही यही है, एक मेन ऑब्जेक्टिव ही यही है कि इससे हम प्रॉफिट को अर्न करना है। तो प्रॉफिट का अर्न कैसे करेंगे हम, जब हम गुड्स एंड सर्विसेज का एक्सचेंज करेंगे। तो Business एक्टिविटी कब बनेगी, जब हम इसको इसके रिजल्ट में जैसे हम सेल कर रहे हैं गुड्स को, डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, एक्सचेंज कर रहे हैं गुड्स को, लेकिन उसके साथ हमें प्रॉफिट भी हो रहा है, तो उसे हम बोलेंगे जो गुड्स एंड सर्विसेज का एक्सचेंज हो रहा है लेकिन economic एक्टिविटी के साथ। सो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा objectives of business. So main जो है Business के ऑब्जेक्टिव्स, जैसे मेन देखें तो हमारे पास ये ये हैं। जैसे first one is development of human resources, human resources की डेवलपमेंट हो, क्रिएशन ऑफ कस्टमर, कस्टमर ज़्यादा से ज़्यादा बने, इनोवेशन, नई नई टेक्नोलॉजीज आएँ, आगे supply of quality goods, quality goods की सप्लाई हो, and profit earning. Profit earning तो मेन ऑब्जेक्टिव है ही Business का, लेकिन ये तो है जो नॉर्मल सभी Business के होते हैं। जो मेन ऑब्जेक्टिव है सभी Business के वो क्या है? फर्स्ट है economic objective, second is social objective, third is human and individual objective.
अब सबसे पहले हम पढ़ेंगे economic ऑब्जेक्टिव। economic ऑब्जेक्टिव का मेन मोटिव तो यही है कि उन्होंने प्रॉफिट अर्न करना है। सो, इसमें कौन कौन से आ रहे हैं? सो फर्स्ट थ्री आ रहे हैं। फर्स्ट है survival, second is profit, third is growth. Survival में क्या है, जो बेसिक purpose है ऑर्गेनाइजेशन का वो यही है कि वो सब्सक्राइब जो है वो सर्वाइव कर रहा है, एग्जिस्ट कर रहा है कंपटीशन मार्केट में। कॉम्पिटिटिव मार्केट में जहाँ पे जो है मार्केट में एक चीज़ का, एक प्रोडक्ट का सबसे ज़्यादा जो है कंपटीशन है दूसरे के साथ, और वो कंपटीशन जो है वो सर्वाइव भी कर रहा है, वो एग्जिस्ट भी कर रहा है कॉम्पिटिटिव मार्केट में, और साथ में वो लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम में कर रहा है। तो पॉसिबिलिटी क्या है कि it is able to cover, तो वो ऐसे प्रॉफिट अर्न करना है जिसके साथ जो है उसकी जो प्रोडक्ट को बनाने के लिए कॉस्ट लगी है वो भी कवर अप हो जाए और साथ में उससे उनका प्रॉफिट भी अर्न हो जाए। सपोज अगर एक आपने पेन को बनाया है तो पेन को बनाने में आपकी कॉस्ट आ रही है थ्री रुपीज़। एक पेन को बनाने में आपकी उसकी बॉडी है, उसका रिफिल यूज़ किया है, उसके ऊपर उसका कैप यूज़ किया है, उसके लिए उसकी थ्री रुपीज़ जो है कॉस्ट आ रही है। देन अगर वो थ्री रुपीज़ उसकी कॉस्ट आ रही है तो आपको जो मार्केट में उसका प्राइस सेट करना है वो ऐसा होना चाहिए जिसके आपने आपके उस प्रोडक्ट को बनाने के लिए जो थ्री रुपीज़ लगे हैं वो भी कवर हो जाए और साथ में जो है आपको उससे प्रॉफिट भी अर्न हो जाए। तो जो आपकी चीज़ मार्केट में थ्री रुपीज़ से आ रही है कॉस्ट में, तो वो क्या होएगी, जो सेलर है वो आगे अपने थोड़ी सी अर्निंग जो है वो जोड़कर उसे फाइव रुपीज़ में सेल कर रहे हैं। सो, इससे जो है उसकी जो कॉस्ट है जिसमें वो बन रहा है वो चीज़ वो भी कवर हो रही है और टू रुपीज़ का उनको साथ में प्रॉफिट भी हो रहा है। मीन्स वो अपनी कॉस्ट को भी कवर कर रहा है एंड उसके साथ जो है प्रॉफिट को भी अर्न कर रहा है। सेकंड क्या है, प्रॉफिट। प्रॉफिट में क्या है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है जो मैं दोबारा दोबारा से रिपीट कर रही हूँ वीडियो में कि Business का मेन मोटिव ही यही होता है वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट को अर्न करे। So adequate amount of profit, मतलब जो प्रॉफिट की अमाउंट है उससे ज़्यादा से ज़्यादा जो है कलेक्ट करना, यही इसका मेन मोटिव है। जो प्रॉफिट है वो एसेंशियल है किस चीज़ के लिए, सर्वाइवल के लिए, ग्रोथ के लिए, एक्सपेंशन के लिए। Business में जो है ग्रोथ भी नहीं चाहिए, Business में सर्वाइव भी कर रहा है और जो है Business जो है वो उसमें एक्सपेंड भी होना चाहिए, वो बड़ा भी होना चाहिए, आगे आगे जो है ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें वो हो जाएँ। तो जो प्रॉफिट है वो ही इसका रिवॉर्ड है। रिवॉर्ड मीन्स वो बिजनेसमैन के लिए एक गिफ्ट हो जाता है, जो भी वो रिस्क को वेयर करके ज़्यादा से ज़्यादा रिस्क लेता है, उससे वेयर करने के बाद जो भी उसको उसके रिजल्ट में मिलता है, गिफ्ट के तौर पे मिलता है, जो प्राइज़ मिलता है, वो यही है कि वो प्रॉफिट अर्न कर रहा है। सो नेक्स्ट है ग्रोथ। ग्रोथ में क्या है, जो Business ऑर्गेनाइजेशन है वो ग्रो कर रही है, एक्सपेंड कर रही है अपनी एक्टिविटीज़ को।
और वो सक्सेस भी हो रही है मैनी एनी ऑर्गेनाइजेशन, वो सक्सेस भी हो रही है, वो मेज़र क्या कर रही है उसका ग्रोथ रेट। और जो भी ग्रोथ है वो terms of sale, number of branches, number of products, members of, ये सभी जो है इसमें इंक्लूड कर रहे हैं। ग्रोथ रेट में क्या क्या आ रहा है, जैसे कि हम सेल की ग्रोथ कर रहे हैं, सेल को बढ़ा रहे हैं, इंक्रीज कर रहे हैं, ब्रांचेस उसकी बढ़ा रहे हैं, जैसे एक कंपनी है और उसकी अलग-अलग प्लेसेस पे हम जो है अलग-अलग ब्रांचेस खोल रहे हैं, ओपन कर रहे हैं। नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स, जैसे प्रोडक्ट है वो इंक्रीज कर रहे हैं, जैसे एक ब्रांड का प्रोडक्ट आया उसके साथ के बाकी प्रोडक्ट्स जो है वो लॉन्च कर रहे हैं और एम्प्लॉयज़ जो है वो इंक्रीज कर रहे हैं। नेक्स्ट है सोशल ऑब्जेक्टिव। सोशल ऑब्जेक्टिव में क्या है, सोशल ऑब्जेक्टिव मीन जिसमें बिजनेसमैन जो है वो Business जो है वो कमिटमेंट करता है सोसाइटी के साथ, डील कर रहा है सोसाइटी के साथ, और जो Business है वो एक इंटीग्रल पार्ट है सोसाइटी का, और इसका जो रिसोर्सेज जो है वो सोसाइटी से लेकर वो यूज़ भी कर रहा है और मेन मोटिव जो है वो अर्निंग भी कर रहा है प्रॉफिट को बाय सेलिंग, सेल करने के बाद प्रोडक्ट एंड सर्विसेज को to the member of society. जो सोसाइटी के मेंबर्स हैं उनको सेल कर रहा है अपने प्रोडक्ट्स, लेकिन उससे प्रॉफिट जो है वो भी अर्न कर रहा है। तो उसमें फर्स्ट वाला पॉइंट क्या हुआ, पहले है supply of desire quality of product. जो भी मार्केट में प्रोडक्ट आ रहा है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से, वो उसकी सेटिस्फैक्ट्री क्वालिटी हो, मतलब जिस उस प्रोडक्ट की जो क्वालिटी है वो कस्टमर को अच्छी लगनी चाहिए, बिल्कुल बेटर बेस्ट क्वालिटी का प्रोडक्ट जो है वो रीजनेबल प्राइस के ऊपर जो है मार्केट में आना चाहिए, ताकि जो कस्टमर है वो उसे प्रोडक्ट को बाय करने में ज़्यादा से ज़्यादा प्रेफर कर पाए, और वो जो प्रोडक्ट है उसकी क्वालिटी भी कस्टमर के हिसाब से होनी चाहिए, और जो उसकी वैल्यू ऑफ मनी है मीन्स जो उसका प्राइस है वो भी बिल्कुल रीज़नेबल होना चाहिए, ताकि जो कस्टमर को उस चीज़ को परचेज़ करने के लिए कोई भी प्रॉब्लम ना हो। सेकंड है avoidance of unfair trade practices. इसमें क्या है, जो एंटी सोशल है मीन्स जिसमें अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस देखी जाती हैं, मतलब किसी के साथ भेदभाव नहीं किया जाता, और जो अनट्रे अनफेयर मीन्स जो गलत वे में, गलत वे में कोई मार्केटिंग करता है, जैसे ब्लैक मार्केटिंग होगी जिसे हम काला धंधा बोलते हैं, काल बाजार बोलते हैं। आगे है हॉरिंग, ओवर चार्जिंग। ओवर चार्जिंग में क्या होता है कि अगर हम जो है, अगर कोई भी प्रोडक्ट टेन रुपीज़ का है तो हम उससे डबल रह रहे हैं, ट्वेंटी ले रहे हैं, लेकिन उसका मार्केट में इतना प्राइस नहीं है तो ज़्यादा चार्ज कर रहे हैं। तो ये क्या है, ऐसी जो चीज़ें हैं इन्हें अवॉइड करना भी हमारी सोसाइटी के साथ जो है जो गलत हो रहा है इसे भी हमने ख़त्म करना है, तो इसका यूज़ नहीं करना है। सो, ऐसी हमें प्रैक्टिसेस करनी चाहिए जो कि सोसाइटी जो है जिसे एक्सेप्ट कर पाएँ, और बिजनेसमैन जो है वो ऐसी प्रैक्टिसेस को करे जिसके साथ जो है उसकी रेपुटेशन जो है वो गलत जो है डिक्रीज़ ना हो और वो किसी चीज़ के लिए लॉफुली जो है पनिशेबल ना बने।
आगे है एम्प्लॉयमेंट ऑफ एम्प्लॉयमेंट जनरेशन। इसमें क्या है, जो अनएम्प्लॉयमेंट है वो एक मेजर प्रॉब्लम बन रही है आजकल की सोसाइटी में। सो, जो बिजनेसमैन है वो एम्प्लॉयमेंट को क्रिएट कर रहा है, एम्प्लॉयमेंट की उसके रोज़गार की जो अपॉर्चुनिटीज़ है उन्हें लेके आ रहा है, तो हेल्प भी कर रहा है इस चीज़ों को ओवरकम करने में, ताकि जो है अनएम्प्लॉयमेंट है वो जो एम्प्लॉयमेंट में चेंज हो जाए और जो कंट्री को जो भी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ रही है उन सबसे वो बाहर निकले, ताकि Business जो है वो लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट दे, रोज़गार दें, ताकि वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के वर्क जो है वो परफॉर्म कर पाएँ। सो, जो वर्क जो है एक एम्प्लॉय पीपल जो है काम कर रहे हैं, तो बिजनेसमैन में ये हेल्प होती है कि वो इनकम जो सोसाइटी से ज़्यादा से ज़्यादा अर्न कर रहा है और सोसाइटी को भी एक फॉर्म में सैलरी प्रोवाइड हो रही है काम करने के लिए, तो उसके में सोसाइटी का भी बेनिफिट है और बिजनेसमैन का भी बेनिफिट है। आगे है सोशल सर्विस और कम्युनिटी सर्विसेज। तो लार्ज जो Business हाउसेस होते हैं वो वेरियस जो प्रोजेक्ट्स हैं वो लेके आते हैं कम्युनिटी सर्विसेज से, जैसे कि उन्हें चैरिटेबल डिस्पेंसरीज ओपन करवा रहे हैं, रन आउट कर रहे हैं, स्कूल्स ओपन करवाए हुए हैं, हॉस्पिटल्स करवाए हुए हैं। सो जो ऑर्गेनाइजेशन है वो क्या करती है, कंट्रीब्यूट करती है, लार्ज लार्जली कंट्रीब्यूट करती है फंड की फॉर्म में। सो जैसे बिग कंपनीज हैं वो हेल्प करती हैं सोशल सर्विसेज के लिए, जैसे एनजीओज हो गए या फिर गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस हो गई, जिनको वो हेल्प करती हैं ज़्यादा से ज़्यादा चलाने के लिए, चैरिटी देती हैं, डोनेशन करवाती हैं, तो जिसके साथ जो है वो सोशल सर्विसेज जो है कम्युनिटी के साथ करती हैं। अवॉइडेंस ऑफ पोल्यूशन, पोल्यूशन को भी ज़्यादा से ज़्यादा देखना चाहिए, जैसे कि हम इंडस्ट्रीज़ लगा रहे हैं, जैसे जैसे ज़्यादा ज़्यादा इंडस्ट्रियलाइजेशन बढ़ रहा है, इंडस्ट्रियल एरियाज़ बढ़ रहे हैं, उसके साथ हमारे प्रॉब्लम जो है पोल्यूशन की है वो भी एक मेजर प्रॉब्लम बन रही है। तो हमारा ये भी ऑब्जेक्टिव होना चाहिए जो भी हम इंडस्ट्री लगा रहे हैं उसकी जो वेस्टेज है वो कम से कम हो, वो लेक्स एंड रिवर्स में ना मिले और वो हमारे एयर का भी पोल्यूट कम से कम करें। तो ऐसी जो है हमने लगानी है, जो चिमनीज़ हैं वो ऐसी जगह पे हों जैसे कि जो भी हम इंडस्ट्रीज लगा रहे हैं वहाँ पे वो पॉपुलेटेड एरिया में ना हो, ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो अलग एरियाज़ में हो, खुले एरिया में हो, जहाँ पे जो है वो जो पोल्यूशन है वो कम से कम हो। नेक्स्ट है ह्यूमन और individual objective. Human and individual objective में क्या है, जो ह्यूमन और इंडिविजुअल, जो हमारा इंडिविजुअल का क्या क्या ऑब्जेक्टिव है, तो इसमें जो एम्प्लॉयज़ हैं ऑर्गेनाइजेशन के उनके साथ रिलेट कर रहा है। सो एम्प्लॉयज़ क्या है, वो एक वैल्यूएबल रिसोर्स है जिन्हें हम ह्यूमन रिसोर्सेज बोलते हैं और जिनका सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन होता है एक Business को सक्सेस बनाने में। तो उसका क्या क्या है, सबसे पहले है प्रोवाइडिंग गुड वर्किंग कंडीशन। उन्हें जो है Business की तरफ से अच्छी से अच्छी जो है वर्किंग कंडीशंस प्रोवाइड होनी चाहिए। वर्किंग कंडीशंस मीन जिसमें उनको कोई भी प्रॉब्लम ना हो।
Payment of competitive and satisfactory wages and salary. जो पेमेंट है वो कॉम्पिटेटिव या फिर सेटिस्फैक्ट्री, जो भी एम्प्लॉयज़ को, इंडिविजुअल को काम करने के बदले में Business की तरफ से जो है उन्हें सैलरीज, वेजेस प्रोवाइड हो रही हैं, वो उन ऐसी होनी चाहिए जिससे वो एम्प्लॉयज़ जो है वो फुली सेटिस्फाई हों, उन्हें उसमें कोई भी दिक्कत ना आए, ताकि वो फुली जो है उस चीज़ को अडॉप्ट कर पाएँ। नेक्स्ट है personal growth and development of employees. जो प-, ऐसा काम उनको देना चाहिए जिसके जो एम्प्लॉय की ग्रोथ एंड डेवलपमेंट दोनों ही इंक्रीज़ हो, और जो एम्प्लॉयज़ को प्रॉपर जो है उनको ट्रेनिंग दी जानी चाहिए एंड अपडेट नॉलेज भी उनको प्रोवाइड करनी चाहिए ताकि वो अपने काम को लेके अच्छे से जो है नॉलेजेबल हों, उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा टेक्नोलॉजी का यूज़ हो ताकि वो यूज़फुल हो उन चीज़ों को लेके और उनकी जो अपडेशन है उनके साथ उनकी नॉलेज भी इंक्रीज़ हो। लास्ट है प्रोवाइडिंग स्पेशल बेनिफिट। इनको स्पेशल बेनिफिट भी प्रोवाइड होना चाहिए, जैसे हाउस की फैसिलिटी, मेडिकल की, free education of their childrens, उनके बच्चों की फ्री एजुकेशन, ऐसी जो कुछ स्पेशल जो चीज़ें हैं वो भी उनको प्रोवाइड होनी चाहिए। और उनको एक चीज़ और है, जैसे कि पॉइंट यहाँ पे मेंशन नहीं है लेकिन मैं फिर भी बता रही हूँ, उसमें ये भी हो सकता है कि उनको प्रॉपर जो है रिस्पेक्ट देनी चाहिए जो एम्प्लॉयज़ हमारे साथ काम कर रहे हैं, ताकि वो अच्छे से काम कर पाएँ। उनको अच्छे से मोटिवेशन भी देनी चाहिए, रिवॉर्ड्स भी देने चाहिए, और भी एम्प्लॉयज़ में क्या पार्टिसिपेशन उनकी प्रॉपर होनी चाहिए। अगर हम कोई डिसीज़न ले रहे हैं तो उनसे भी प्रॉपर पूछना चाहिए ताकि जो है वो अपने लेवल पे उन्हें ये लगे कि उनकी जो है वैल्यू है उस चीज़ में लेके, अगर उसमें किसी ना किसी चीज़ के रिलेटेड जो है डिसीज़न लिए जा रहे हैं। So there is a last point, role of profit in a business. Profit का क्या रोल है Business में? सो फर्स्ट है सर्वाइवल। सर्वाइवल तो जैसे आपको पता ही है सर्वाइवल में क्या आ रहा है। जो Business है, जो बिजनेसमैन है, वो बिना सर्वाइव किए लॉन्ग टर्म तक जो है वो चल ही नहीं पा रहा है। जब तक उसे एक एडिक्वेट प्रॉफिट ना हो तो वो विदाउट प्रॉफिट तो आगे आगे सर्वाइव करेगा ही नहीं। सो जो प्रॉफिट है वो एक सोर्स ऑफ इनकम हो जाता है बिजनेसमैन के लिए, और जो कि एक मीनिंग लिविंगहुड, मतलब अच्छे से ज़िंदगी जीने के लिए एक बिजनेसमैन को प्रॉफिट अर्न करना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। सो प्रॉफिट जो है वो उसकी बिजनेसमैन की नीड है, उसकी सेटिस्फाई है। तो अगर किसी पर्सन को प्रॉफिट ही नहीं हो रहा है देन वो Business क्यों करेगा? सो, अगर उस, अगर एक पर्सन को प्रॉफिट हो रहा है उसके Business ने, Business में, तो वो ही उसके लिए प्रॉफिट है, तो उसके साथ ही वो अर्निंग्स ज़्यादा करेगा, उसके साथ ही वो ज़्यादा से ज़्यादा काम करेगा और जो अपनी क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट्स हैं उनमें भी वेराइटी लेके आएगा।
साथ में जो है उनके प्राइजेस उसके हिसाब से रीज़नेबल बनेंगे और जो कंपटीशन के साथ वो कम्पीट भी कर पाएगा, जिसके उसके पास जो है और ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ जो है वो डेवलप होएगी। सेकंड है एक्सपेंशन एंड ग्रोथ। अगर हमें प्रॉफिट हो रहा है, प्रॉफिट के साथ क्या है, Business जो है एक्सपेंड होएगा, बढ़ेगा और उसमें ग्रोथ होएगी। ग्रोथ मीन्स कि वो आगे आगे और और प्रोडक्ट्स जो है वो Business अपने लेके आएगा। जैसे आपको पता ही है कि सैमसंग जो है सबसे पहले उनके मोबाइल फ़ोन जो है वो एप्लियंस हमारी मार्केट में लॉन्च हुए। जब उनके वो वाले जो सेल फ़ोन्स हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा मार्केट में आके वो पॉपुलर हो गए, एक ब्रांड बन गए, उसके बाद जो है उन्होंने अपने इलेक्ट्रॉनिक्स के अलग अलग एप्लियंस जो है वो भी मार्केट में लाने शुरू कर दिए। जैसे रिफ्रिजर हो गया, वॉशिंग मशीन्स हो गई और ओवन्स हो गए। ऐसे ही उन्होंने अलग अलग जो है वो इलेक्ट्रॉनिक्स के जो प्रोडक्ट्स हैं वो एप्लियंस है वो उन्होंने लाने अपने मार्केट में लॉन्च कर दिए, जिसके साथ जो है उनकी ग्रोथ हो गई, एक्सपेंड भी हो गया उनका Business. और ग्रोथ ग्रोथ कैसे हुई, उन्होंने प्रॉफिट ज़्यादा से ज़्यादा अर्न करने लगे। वो किस बेसिस पे हुआ, ताकि उसको जो फर्स्ट प्रोडक्ट जो उनका मार्केट में आया उसमें उनको प्रॉफिट हुआ, उसके बाद ही उन्होंने अपने Business को एक्सपेंड करना शुरू कर दिया और उनका जो Business है वो ब्रांड में सबसे ऊपर होने लगा और ग्रोथ होनी शुरू हो गई। थर्ड है सिंबल ऑफ इफिशिएंसी और एन इंडेक्स ऑफ परफॉर्मेंस। इसमें क्या है, इफिशिएंसी मतलब प्रॉफिट जो है वो इंडिकेट कर रहा है whether a business is being manage, चाहे वो Business को मैनेज कर रहा है चाहे नहीं कर रहा है इफेक्टिवली, लेकिन जो प्रॉफिट है वो एक्ट कर रहा है इंडेक्स के ऊपर, ताकि जो है वो मैनेज कर पाए अपने Business को, परफॉर्म कर रहा है अपने Business को अच्छे से। अगर जिसमें हाई प्रॉफिट्स होंगे तो वो जो है मैनेजमेंट जो है अच्छे तरीके से जो है इफ़िशेंसी के साथ जो है अपने Business को मैनेज कर पाएगी, और जिसमें लो होंगे तो वो इनएफिशिएंटली जो अपने मैनेजमेंट को कंट्रोल कर पाएगी। जैसे कि अगर किसी कंपनी को कम से कम हो रहे हैं, मतलब लो लोअर प्रॉफिट जो है वो अर्न कर रहा है, तो उसमें उनका लॉस हो रहा है, तो वो जो है अपनी नीड्स को भी कंप्लीट नहीं कर पा रहा है, then ना ही उसको कॉस्ट कवर हो रही है, ना ही कुछ और हो रहा है, तो उसके उसमें प्रॉफिट कम हो रहा है। तो इसके साथ क्या होएगा, तो ना ही वो फुलफिल उसकी सेटिस्फैक्ट्री भी नहीं होएगी और जो अपना Business है उसे भी इनएफिशिएंटली वो है मैनेज करेगा और Business जो है वो सक्सेस नहीं होएगा और उसकी एबिलिटी जो है अर्निंग प्रॉफिट की नहीं होएगी। नेक्स्ट है reward for bearing the risk. जैसे मैंने पहले ही बताया है, अगर कोई बिजनेसमैन ज़्यादा से ज़्यादा रिस्क को ले रहा है देन उसको प्रॉफिट अर्न ज़्यादा होएगा रिटर्न में। अगर कोई बिजनेसमैन जो है कम से कम रिस्क को वेयर कर रहा है तो उसमें जो क्या है उसका लॉस होएगा।
जैसे हम आगे आपको पढ़ पढ़ाया जाएगा, जैसे कि आगे हायर क्लासेस में ऐसा होता है, जैसे कि कैपिटल मार्केट में डीलिंग कर रहा है तो वहाँ पे जो है उसकी ज़्यादा अर्निंग्स हो रही हैं। अगर वो मनी मार्केट में कर रहा है तो उसकी जो रिस्क है, रिस्क फैक्टर उसका कम हो जाता है, तो उसके साथ उसको रिटर्न में भी कम प्रॉफिट अर्न होता है। लास्ट है हेल्प्स इन गेन रेपुटेशन और गुडविल। जितना ज़्यादा प्रॉफिट अर्न करेगी एक कंपनी तो उसका जो रेपुटेशन है मार्केट में वो भी ज़्यादा इंक्रीज़ होएगी उन कंपनी से कंपेयर करेंगे जिसमें जो है जिनका लॉस जो है वो कम हो रहा है। जितना ज़्यादा प्रॉफिट उतना ही ज़्यादा उसका रेपुटेशन है मार्केट में, उतनी ही ज़्यादा गुडविल है उस कंपनी की दूसरी कंपनीज के related. Thank you for watching my channel and video. So अगर आपको मेरी वीडियो लाइक पसंद आ रही है तो आप उसको लाइक कमेंट एंड शेयर ज़रूर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। सो, आगे नेक्स्ट वीडियो को जो है आने के लिए नोटिफिकेशन मिले, सो आप वहाँ पे जो है जाके सब्सक्राइब का बटन करें और प्रेस करें बेल बटन को, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आपको उससे इंफॉर्मेशन मिल पाए, नोटिफिकेशन मिल पाए। And thank you.